Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत टू कलर का पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Baby frock, baby jacket, baby cardigan, baby sweater, baby cap, blanket आदि में। इसके अलावा आप इस पैटर्न को ladies sweater, girls sweater आदि में भी अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने थ्री के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने टू फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। तो देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और फ्रंट साइड से हमने फर्स्ट रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। फर्स्ट रो को हमने फर्स्ट कलर से बुनते हुए कंप्लीट करना है। फर्स्ट रो में हमारा फर्स्ट कलर आएगा। ये देखिए फ्रंट साइड से हमने फर्स्ट रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये फ्रंट साइड से हमारे पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने सेकंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारे पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। अब थर्ड रो में हमारा सेकंड कलर आएगा। तो देखिए यहाँ पे हम सेकंड कलर को ऐड करेंगे। स्टार्टिंग में देखिए ये पहला फंदा उतारेंगे और नेक्स्ट हमने तीन फंदे बिना बुने उतार लेने, एक दो तीन। ये तीन फंदे हमने बिना बुने उतारे। अब नेक्स्ट देखिए जो तीन फंदे आएंगे इनमें हमारा पैटर्न आएगा। तो देखिए यहाँ पे हम सेकंड कलर को ऐड कर लेंगे। इन तीनों फंदों को हमें डबल रोल करके बुनना है सेकंड कलर से। तो देखिए देखिए एक बार हो गया और एक बार और सिलाई में धागे को रोल करेंगे, ये दो, इस तरीके से हम डबल रोल कर लेंगे। फिर नेक्स्ट फंदे को भी डबल रोल करके बुनेंगे, एक दो, नेक्स्ट फंदा भी एक दो। ये देखिए तीन फंदे हमने डबल रोल करके बुने। फिर तीन फंदे हम बिना बुने उतारेंगे इस तरीके से। फिर नेक्स्ट हम तीन फंदे डबल रोल करके बुनेंगे, एक, दो, इस तरीके से हम डबल रोल करेंगे। फिर नेक्स्ट फंदे में भी सेम प्रोसेस रिपीट होगा और नेक्स्ट फंदे में भी सेम प्रोसेस रिपीट होगा। देखिए एक बार सिलाई में धागा लपेटा, फिर एक बार और लपेटेंगे। इस तरीके से हमने इन तीन फंदों को डबल रोल करके बुन लेना है। फिर नेक्स्ट फंदे बिना बुने आ जाएंगे इस तरीके से। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारे पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो में देखिए ये जो बिना बुने फंदे हैं इनको हम ऐसे ही उतारेंगे बिना बुने इस तरीके से। फिर धागा जो सेकंड कलर वाला धागा है इसको पीछे कर लेंगे इस तरीके से। अब इन तीनों फंदों को सिंगल करेंगे, एक दो तीन, ये तीन फंदे सिंगल किए। अब इनको हम एक साथ बुनेंगे और सात फंदे बना लेंगे। तो देखिए धागा पीछे रहेगा। अब इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे और सात फंदे बना लेंगे। तो देखिए एक, सिलाई में धागा लपेटेंगे दो, फिर बुन के तीन, सिलाई में धागा लपेटेंगे चार, फिर बुन के पाँच, फिर सिलाई में धागा लपेटेंगे छः, फिर इन तीनों फंदों को एक साथ बुनेंगे सात। इस तरीके से हमने ये सात फंदे बना लेने हैं। फिर इन तीन फंदों को एक साथ स्लिप कर देंगे, धागा अपनी साइड करेंगे। नेक्स्ट हम तीन फंदे ऐसे ही बिना बुने उतार लेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमने तीन फंदों को सिंगल कर लेना है। इस तरीके से इन तीनों फंदों को सिंगल करेंगे। अब इनको एक साथ बुनेंगे और सात फंदे बना लेंगे। तो ऐसे सिलाई डालेंगे बैक साइड की तरफ से। देखिए धागा पीछे है, एक फंदा हो गया, दूसरा फंदा सिलाई में धागा लपेट के, तीसरा फंदा ऐसे तीनों फंदों को एक साथ बुन के, चौथा फंदा सिलाई में धागा लपेट के, पांचवा फंदा तीनों फंदों को एक साथ बुन के, छठवें नंबर का फंदा सिलाई में धागा लपेट के और सातवें नंबर का फंदा इन तीनों को एक साथ बुन के, फिर इन तीनों फंदों को स्लिप कर देंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, लास्ट के फंदे बिना बुने उतार लेंगे। देखिए रॉन्ग साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, फिफ्थ रो में देखिए फिफ्थ रो में हमारा फर्स्ट कलर आएगा। पहला फंदा ऐसे बुन के उतार लेंगे। अब नेक्स्ट देखिए तीन फंदे सीधे आ जाएंगे, एक दो तीन। अब देखिए जो नेक्स्ट हमारे ये पैटर्न वाले फंदे हैं इनमें से देखिए, ये देखिए ये उभरे हुए तीन फंदे जो दिखाई दे रहे हैं ऐसे इनको राइट नीडल से उठाएंगे, ऐसे इन तीनों फंदों को उठाएंगे और थोड़ा इस तरीके से खींचेंगे, ये खींच दिए। अब इन फंदों के ऊपर से जो नीचे चार फंदे हैं इनके ऊपर से हमने इनको उतार के स्लिप कर देना है इस तरीके से। देखिए ये देखिए इस तरीके से हमने इनको स्लिप कर देना। अब हमारे पास यहाँ पे चार फंदे हैं, तो इनमें से देखिए एक फंदा सीधा आएगा, एक फंदा सीधा आएगा। नेक्स्ट हम दो फंदों को एक साथ बुनेंगे, ये दो का एक करेंगे, ये दो का एक किया, फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे। ये देखिए इस तरीके से ये हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखिए तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे। अब नेक्स्ट देखिए ये पैटर्न वाले फंदे आ जाते हैं, तो इनमें से देखिए जो ये उभरे हुए फंदे दिख रहे हैं, इन तीनों फंदों को एक, ये दो और ये तीन, इन तीनों फंदों को ऐसे राइट नीडल में उठाएंगे और इस तरीके से खींचेंगे थोड़ा, इस तरीके से। अब आगे के फंदों के ऊपर से उतार के इनको स्लिप करेंगे इस तरीके से। देखिए इनको हमने स्लिप कर दिया। अब हमारे पास यहाँ पे चार फंदे हैं, इनमें से देखिए एक फंदा सीधा, दो का एक करना है, ये दो का एक किया, फिर एक फंदा सीधा, फिर नेक्स्ट फंदे सीधे आ जाएंगे, एक दो तीन चार। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सिक्स रो, पहला फंदा उतारेंगे। अब देखिए नेक्स्ट फंदे उल्टे आ जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे देखिए जो ये लूज धागा छूट रखा है, इसको देखिए ये जो नेक्स्ट फंदा है इसके अंदर से हम ऐसे सिलाई ले जाएंगे और इस धागे को भी ऐसे उठा लेंगे इस तरीके से, और यहाँ पे हमने ऐसे बुन लेना है। इस तरीके से हमारी बैक साइड से फिनिशिंग आ जाएगी। बैक साइड से हमने पूरे पैटर्न में ये प्रोसेस रिपीट करना है, इससे हमारी बैक साइड से फिनिशिंग आ जाएगी। नेक्स्ट फंदे फिर उल्टे आ जाएंगे। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में हमारा फर्स्ट कलर आएगा, तो देखिए पहला फंदा उतारेंगे और फ्रंट साइड से हमने सेवन्थ रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है।
ये फ्रंट साइड से हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए एट्थ रो। अब एट्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने एट्थ रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये रॉन्ग साइड से हमारी एट्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो। अब नाइन्थ रो में हमारा सेकंड कलर आएगा। तो देखिए पहला फंदा हम बिना बुने उतारेंगे और नेक्स्ट देखिए तीन फंदों को हम डबल रोल करके बुनेंगे सेकंड कलर से। तो देखिए एक, एक फंदा हो गया, ये दो और ये तीन, तीनों फंदों को हमने ऐसे डबल रोल करके बुन दिया। अब नेक्स्ट हम तीन फंदे बिना बुने उतारेंगे। फिर नेक्स्ट हम तीन फंदों को डबल रोल करके बुनेंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदे डबल रोल करके बुने। फिर नेक्स्ट देखिए तीन फंदे बिना बुने उतार लेंगे। फिर नेक्स्ट हम तीन फंदे डबल रोल करके बुन लेंगे, एक, दो, तीन, लास्ट का फंदा बिना बुने। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की नाइन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से टेंथ रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे। अब इन तीनों फंदों को सिंगल करेंगे इस तरीके से। देखिए अब इन तीनों फंदों को एक साथ बुनेंगे, धागा पीछे ही रहेगा और सात फंदे बना लेंगे। एक, सिलाई में धागा लपेटा, दो, बुन के तीन, फिर सिलाई में धागा लपेटेंगे चार, फिर इन तीनों फंदों को बुनेंगे पाँच, फिर सिलाई में धागा लपेटेंगे छः, फिर इन तीनों फंदों को बुनेंगे एक साथ सात, फिर इनको स्लिप कर देंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, फिर तीन फंदे बिना बुने उतार लेंगे इस तरीके से। देखिए फिर धागा पीछे कर लेंगे, इन तीनों फंदों को सिंगल करेंगे डबल से। अब इनको हमें एक साथ बुनना है और सात फंदे बनाने। तो धागा पीछे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। ये देखिए फिर धागा अपनी साइड, नेक्स्ट फंदे हम बिना बुने उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, फिर इन तीन फंदों को डबल से सिंगल करेंगे और एक साथ बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। धागा अपनी साइड, लास्ट का फंदा बिना बुने आ जाएगा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी टेंथ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से इलेवेंथ रो। अब फ्रंट साइड से इलेवेंथ रो में देखिए पहला फंदा बुन के उतारेंगे। ये पहला फंदा हमने बुन के उतार लेना है। अब नेक्स्ट हमारे ये पैटर्न वाले फंदे आ जाते हैं। तो इनमें से देखिए जो ये उभरे हुए तीन फंदे दिखाई दे रहे हैं, एक, ये दो और ये तीन। इन तीन फंदों को थोड़ा ऐसे लूज करेंगे इस तरीके से देखिए। फिर आगे वाले फंदों के ऊपर से उतार के स्लिप कर देंगे इस तरीके से। देखिए ये हमने स्लिप कर देने हैं। फिर हमारे पास यहाँ पे चार फंदे रह जाते हैं, एक, दो, तीन, चार। इनमें से देखिए एक फंदा सीधा बुनेंगे, ये एक फंदा सीधा, फिर दो का एक करेंगे, ये दो का एक कर दिया, फिर एक फंदा सीधा। अब नेक्स्ट देखिए तीन फंदे सीधे आ जाएंगे, एक, दो, तीन। फिर नेक्स्ट देखिए ये पैटर्न वाले फंदे आ जाते हैं। तो देखिए इनमें से जो ये उभरे हुए फंदे हैं, एक, ये दो और ये तीन, इन तीनों फंदों को देखिए इस तरीके से उठाएंगे और थोड़ा लूज कर लेंगे इस तरीके से, ऐसे खींच के। फिर आगे के फंदों के ऊपर से उतार के स्लिप कर देंगे, ये देखिए। फिर एक फंदा सीधा, दो का एक करेंगे, फिर एक फंदा सीधा। फिर नेक्स्ट देखिए तीन फंदे सीधे आ जाएंगे। फिर नेक्स्ट पैटर्न वाले फंदे आ जाते हैं। तो इनमें से देखिए ऐसे इन तीन फंदों को ऐसे उठाएंगे राइट निडल में और ऐसे लूज करेंगे। फिर आगे के फंदों के ऊपर से उतार के इनको स्लिप कर देंगे इस तरीके से। फिर एक फंदा सीधा, दो का एक करेंगे, फिर एक फंदा सीधा, लास्ट का फंदा भी सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की इलेवेंथ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से ट्वेल्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने ट्वेल्थ रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है। और साथ में देखिए जो ये धागे हैं इनको भी हम साथ में बुनते हुए जाएंगे। तो देखिए ये जो नेक्स्ट फंदा है इसके अंदर से हम ऐसे सिलाई ले जाएंगे और साथ में इस धागे को भी ऐसे उठा लेंगे और इस फंदे को बुन लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमारी बैक साइड से फिनिशिंग आ जाएगी। फिर नेक्स्ट देखिए नेक्स्ट फंदे उल्टे आएंगे, फिर नेक्स्ट देखिए, इस फंदे के अंदर से ऐसे हमने इस धागे को उठा लेना है, ये देखिए। फिर इस फंदे को भी ऐसे बुन लेंगे। फिर नेक्स्ट फंदे उल्टे आ जाएंगे। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी ट्वेल्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्टीन रो, थर्टीन रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। थर्टीन रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। थर्टीन रो में हमारा फर्स्ट कलर आएगा और इन्हीं बारह सिलाइयों के पैटर्न को हमने बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.